गर्मियों में तवचा की कई समस्याएं हो सकती हैं ऐसे में विशे सावधानी रखना जुरूरी है जो प्रॉब्लम्स हम देखते हैं तवचा में उसमें इंफेक्शन्स बहुत इंपॉर्टन्ट होते हैं गर्मी के दाने भी देखे जाते हैं कई बार मच्छर के काटने से भी प्रॉब्लम हो सकती है सबसे पहले आप अवाइड कीजिए उन एरियास को जहां पर आपको बहुत पसीना आता है क्योंकि पसीने के कारण ही इंफेक्शन्स होते हैं दोनों फंगल इंफेक्शन्स भी और बैक्टिरियल इंफेक्शन्स भी तो अगर आपको बहुत पसीना आता है तो आप ऐसी जगए पे रहिए जहां पर तापमान जादा नहीं है और अगर स्वेटिंग होती है तो एक दो बार अगर आप नहा लेंगे तो उससे आपका काफी स्केन में फायदा रहेगा अगर आपको इंफेक्शन हो जाता है बैक्टिरियल हो या फंगल हो तो आप किसी डर्मेटोलेजिस से मिल लीजे गर्मियों में तवचा को लेकर साफधानी रखना जुरूरी है दूसरा प्रॉब्लम जो बहुत आम देखा जाता है गर्मी में वो सन अलर्जी है तो जब आप निकलना चाहते हैं बाहर तो आप दुपहर की धूप अवाइड कीजिए और अगर आप चाहते हैं तो संस्क्रीन यूज़ कर सकते हैं अल्सो एक अंब्रेला चात्री लेकर आप निकलेंगे तो आपसे धूप का बचाव रहेगा गर्मी के दानों से बचाव करने के लिए आप स्वेटिंग अवाइड कीजिए अगर आपको हो जाते हैं तो आप मुल्तानी मिट्टी का भी प्रेवक कर सकते हैं तवचा की सही देख भाल करें जिससे गर्मियों के मौसम में तवचा की समस्याएं दूर रहें किरन भार्द वाज डीडी नियूज